नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। जानते हैं कि आजकल लॉकडाउन पूरी तरीके है, इस कारण वीडियो अपने हाथ से खुद बनाना पड़ रहा है। एक हाथ से कैमरा पकड़ा हूँ, यानी मोबाइल एक हाथ से ये लीड वगैरह लगा के। हमारे बहुत सारे भाइयों ने कहा कोरोना वायरस के बारे में भी कुछ जानकारी दीजिए, बिल्कुल देंगे। और मैं आज जो आपको एक छोटी सी सटीक जानकारी देने जा रहा हूँ, यह है 20 अप्रैल की। दोस्तों 20 अप्रैल 20 अप्रैल को एक ऐसा योग बन रहा है जो लोग सांस लेने में जिनको तकलीफ होती है, जरा से चलने में थक जाते हैं, कमजोरी महसूस होती है, वो 19 तारीख को गाय का दूध इंतज़ाम करके रख लें और 20 अप्रैल की सुबह आपको दातून कुल्ला करना है। सूर्य उदय से पहले आपको उस दूध के ऊपर एक मंत्र बताऊंगा, उसको पढ़कर पी लेना है, लेकिन उससे पहले जानकारी मैं दूसरी दूंगा, उसके बाद बताऊंगा। हाथ भी दर्द होने लगा। कोरोना के बारे में ये बता रहा हूँ, कोरोना के लिए सबसे ज़रूरी, सबसे बड़ा इलाज है कि आप लॉकडाउन का पूरा पालन करें। बहुत इंपॉर्टेंट कोई काम हो तब बाहर जाएं, वो भी ग्लव्स पहन के, सैनिटाइज़र लगा के, और कम से कम एक से डेढ़ मीटर की दूरी बनाएं। कोई बाहरी चीज़ों को ज़्यादा हाथ ना लगाएं। घर में एंट्री से पहले अपने हाथों को धुल लें। गर्म पानी पिएं, वो भी हल्दी, थोड़ी सी हल्दी डाल के, हल्दी एंटीबायोटिक होती है, ठीक है। उसके साथ क्या करना है आपको मैं बता दूं कि आप अगर अपने बॉडी पे, अपने शरीर पे सरसों का तेल जो होता है उसमें थोड़े से तुलसी के पत्ते और पीपल या आम का पत्ता एक डालकर, नीम का पत्ता डालकर, उसको जैसे हम पापड़ तन, तलते हैं उस तरीके से जब वो सरसों के तेल में पत्तियां पकने लगे तो तेल उतार कर छान कर रख लें। ये ऑयल अपने नाक, मुंह, हाथ, पाँव और ये जो छिद्र हैं द्वार हमारे कान, हाथ, मुंह का, जीभ तक का भी उसको ज़रूर हम मसाज करें। ये बहुत ही सुपर चीज़ है, किसी प्रकार के बैक्टीरिया को अंदर जाने ही नहीं देगा। चौथी चीज़, प्याज को आप काट कर चार टुकड़े अपने मुख्य द्वार पर टांग दें या रख दें, या जहाँ सोते हैं उसके नीचे रख दें, बैक्टीरिया उसी में चिपक जाएंगी, आएंगी ही नहीं। ये बचाव है। ऐसे कोरोना तो बहुत ख़तरनाक है, इसका सबसे अच्छा इलाज यही है कि आप दूरी बनाए रखें, ठीक है। और जो मैंने बताया था, दीन दयाल विरद संभारी, हरहूँ नाथ मम संकट भारी, अपने लिए मम संकट भारी, दीन दयाल विरद संभारी, हरहूँ नाथ विश्व संकट भारी, जो विश्व में संकट है उनका, ठीक है। इसका जाप करिए और गवर्नमेंट ने जो सुझाव दिए हैं, डॉक्टर्स ने जो सुझाव दिए उनका पालन करें। यही है और कोई तरीका वरीका है नहीं ना किसी के चक्कर में झाड़ फूंक, ताबीज, ये सब के चक्कर में मत पड़ना भाई साहब। ठीक है। मोदी जी इतना बड़ा त्याग कर रहे हैं, इतना बड़ा त्याग कर रहे हैं, उसमें भी हमारे इंडियन कुछ घटिया लोग हैं जो उसमें भी राजनीति कर रहे हैं, जातिवाद का नाड़ा डाल रहे हैं। और ये मुस्लिम जो इमाम लोग आए हुए हैं, एक चीज़ और बता दें, एक सीक्रेट बात ये पता चली अभी ये कोरोना बम इनको कहते हैं, ऐसे मौलाना को कोरोना बम। ये हिंदू जहाँ ज़्यादा हिंदू बस्ती है वहाँ अपने लोगों को भेज रहे हैं, कोरोना से जो ग्रसित हैं लोग, उनको इनको बहुत अमाउंट विदेशों से मिला हुआ है। तो ये मुल्ला मौलवियों जो हैं इनसे तो बिल्कुल दूर रहिए, ठीक है। ये देश के लिए बहुत बड़े साले जो हैं कलंक हो गए हैं, ये इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसी करनी वैसी भरनी, इनका भी इंतज़ाम गवर्नमेंट कर रही है। अभी देखिए छत्तीसगढ़, रांची, असम, दिल्ली, निज़ामुद्दीन में सब विदेशी मौलाना पकड़े गए और सभी वायरस से संक्रमित हैं संक्रमित हैं। तो ये क्या चाहते हैं मुस्लिम आज कहाँ जा रहा मेरे समझ में नहीं आ रहा है। ऐसी बात नहीं कि सभी मुस्लिम बुरे हैं, बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छे अच्छे लोग मैं बता दूँ, जो आज लोगों का साथ दे रहे हैं, गरीबों को खाना भी खिला रहे हैं। हमारे यहाँ हैं ऐसे लोग। ये पता नहीं किस मानसिकता वाले कहाँ विश्व को ले जाना चाहते हैं। ऊपर वाला कल्याण करें, इनका इंतज़ाम बहुत जल्दी होगा, नहीं तो यहाँ की गवर्नमेंट तो बाद में इंतज़ाम करेगी, जनता इंतज़ाम कर देगी। अब आइए बताते हैं उपाय। मैंने बताया सांस लेने में आपको ज़रा से काम करने में थकान लग जाती हो तो सिर्फ इस दूध को आपको 20 तारीख की प्रातःकाल लेना, सूर्योदय से पहले मंजन अंजन कर लें और इस पर सिर्फ कुछ नहीं करना, ये बहुत ही गुप्त विधि है, ठीक है। ये अपना दहना, दहना ये जो नोज होती है इससे सांस है, इसको बंद करना है और उसको सिर्फ ओम वंग अंग, ओम वंग अंग, ये बोलते हुए तीन बार बोले, उसके बाद इसको पी जाइए। ये खोलना नहीं पीते समय ध्यान रखना, ये खुला रहे, उल्टा वाला खुला रहे, सीधा वाला बंद रखना। पीने के बाद आधे घंटे तक का कुछ खाइए पिए ना। इसको मेरे भाइयों बहनों, इसको करिए और फिर बताइएगा उसी दिन कि इसका लाभ क्या है। छोटी सी चीज, अचूक फायदा।
दुश्मन तो हमसे जलेंगे ही। पूछो काहे भैया? इसलिए अपने यहाँ की भाषा बोलता हूँ, इसलिए ये जल, जलेंगे काहे कि हम नीक काम कर रहे हैं। और नीक काम जे करत है, वो के तमाम विरोधी हो जात हैं। ये किताबन में लिखा है, हमरे बड़े बुजुर्गे सब कहे गए हैं, ठीक है। तो हमका इका नहीं फिक्र है, जे जस करे वस भरे, ठीक है। हाँ सब ना अवधी बोल रहे हैं ना, इसीलिए रामचंद्र जी की नगरी के अवधी बोली जाती है। भगवान आपको खुश रखे, सुखी रखे, धन्यवाद। और आप बाहर बिल्कुल नहीं निकलेंगे, कोरोना से बचना है तो एकांत में रहना है, परिवार के संग रहना है, मोदी जी का कहना मानना है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।